जी नमस्कार सभी को। एलडीसी का एग्ज़ाम बड़े शानदार तरीके से अपना कंप्लीट हुआ है। पीछे 2024 के अंदर जो भी अपने एग्ज़ाम टारगेट लेके चले थे, बहुत शानदार तरीके से और बढ़िया तरीके से मेहनत करते हुए से एक आपकी तैयारी को बहुत अच्छे से निखारने का प्रयास किया गया मेरे माध्यम से, और गणित विषय को लेकर बहुत बड़ी मेहनत की गई और बहुत अच्छा प्रयास किया गया कि आपके अधिकतम प्रश्न सही हो, और इसमें कहीं काफ़ी हद तक अपने सफल भी हुए। अब इसी क्रम को जारी रखते हुए आगे अपने पटवारी और वीडियो एग्ज़ाम जो कि 2025 के शुरुआती माह के अंदर अपना एग्ज़ाम अपने सामने होगा। जल्दी CET के बाद में इसकी विज्ञप्ति भी अपने को देखने को मिलेगी दोनों एग्ज़ाम के लिए। तो क्या हमें विज्ञप्ति तक का समय का इंतजार करना है और विज्ञप्ति आने के बाद में क्या हमें इसे पढ़ना शुरू करना है, या इससे पहले ही अपने को किसी प्रकार की अभी से प्लानिंग शुरू कर देनी है, तो उसको लेते हुए, और यदि अगर अभी से पढ़ना शुरू करें तो कहाँ से और किस प्रकार से और क्या पढ़ना है, सिलेबस में क्या रहने के चांसेस है, कितना कुछ बदलाव होने के चांसेस है, इन सबको लेते हुए अपने बात करना चाहेंगे अपने इस क्लास के अंदर, और थोड़ा सा आपका कीमती समय लेंगे। क्लास कंप्लीट होने के बाद में अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताएंगे यदि आपकी तरफ से किसी प्रकार की कोई क्वेरी रह जाती है, कोई ऐसा क्वेश्चन जिसका मैंने आपके उस उठने वाले क्वेश्चन का जवाब इस क्लास के माध्यम से ना दिया हो। लेकिन मेरी तरफ से पूरा प्रयास रहेगा कि आपके मन के अंदर चलने वाली जो उथल पुथल है उसको पूरे अच्छे तरीके से क्लियर करूँ। सबसे पहले तो अपने पास में आ जाते हैं कि क्या हमें CET के लिए पहले CET की तरफ ध्यान देना चाहिए क्या, और फिर अगर CET की तरफ ध्यान दें तो फिर आगे अपने वहाँ से निकलने के बाद में क्या हमें पटवारी की तैयारी करनी चाहिए या हमें वीडियो की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि दोनों ही जहाँ तक जिस प्रकार के एक अनुमानित संभावनाएं हैं, बहुत बड़ा गैप नहीं रखेंगे दोनों एग्जाम। और थोड़े समय के अंतराल के बाद में जब दो बड़ी भर्तियां आपके सामने आ जाती है तो हम थोड़ा सा कंफ्यूजन में जरूर आ जाते हैं, क्योंकि एक एग्जाम को ही प्राथमिकता में रखा जा सकता है, दूसरे में हम उतना समय उतना एनर्जी लगा नहीं पाते जितनी हम पहले में लगा चुके होते हैं। तो इस बातों का भी अपने इस क्लास के माध्यम से अपने क्लियर करने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि जिनका टारगेट वीडियो या पटवारी एग्जाम टारगेट है वो CET की तरफ ज़्यादा परेशानी मत रखिएगा। खासतौर से वो विद्यार्थी जो 2022 में CET क्वालिफाई थे, वो लगातार एक डेढ़ साल से वो अभी भी अपने आप को बहुत ज़्यादा अपग्रेड करने कर चुके हैं या अपने उस CET के सिलेबस से अपने आप को बहुत आगे आप लेके आ चुके हैं। अब आपके सामने केवल और केवल ये दो बड़े एग्जाम बनते हैं, तो जिनका CET 2022 क्वालिफाई था वो तो निश्चिंत रहिए अपने CET एग्जाम के अंदर, क्योंकि 40% लाना आपके लिए मुश्किल काम नहीं है। अगर हम देखें कि पैंसठ का 150 प्रश्नों का 40% पंद्रह चौके साठ, केवल 60 क्वेश्चन ही तो आपको करने हैं।
और उन 60 क्वेश्चनों के अंदर आपका गणित और रीजनिंग विषय भी तो एक बहुत बड़ा वेटेज रखता है जो आपको बहुत शानदार तरीके से आता है। जीके में आप अच्छे से कर सकते हैं, लैंग्वेज आप अच्छे से कर सकते हैं, कंप्यूटर का पोर्शन आप अच्छे से निकाल सकते हैं, तो इतनी बड़ी परेशानी का कारण नहीं है। लेकिन वो विद्यार्थी जो फर्स्ट टाइम अपना सीईटी को फेस करें या पिछले में क्वालिफाई नहीं हुए, उन विद्यार्थियों के लिए कहना चाहूंगा कि अगर गणित और रीजनिंग विषय को लेकर अगर आपकी कोई परेशानी रहती है तो वो तो निश्चित मानिए हम सीईटी के कोर्स, आप आज ही पटवारी और वीडियो के इस कोर्स में जुड़िएगा, इसके अंदर हम सीईटी का सिलेबस पहले कवर करेंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सीईटी का जो क्रैश कोर्स क्लास है वो मैं आपको उपलब्ध करवाऊंगा। यानी सीईटी का मैथमेटिक्स का क्रैश कोर्स जो अभी अपनों ने कंप्लीट किया था 60 घंटे के अंदर क्लासेस के अंदर है, वो आपका सिलेबस आपको इस कोर्स के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अलग से सीईटी के लिए आपको एनर्जी लगाने की आवश्यकता नहीं है। अब हम बात करते हैं कि अब तक पटवारी और वीडियो के अंदर पिछला कब एग्जाम हुआ था, उसमें क्या कुछ रहा था और अब होने वाले एग्जाम के अंदर कितना कुछ बदलाव हो सकता है, उन बातों को लेते हुए अपने करते हैं शुरुआत अपने बिना किसी देरी के। तो देखिएगा, सबसे पहले हम बात करते हैं पटवारी की। <clears throat> लास्ट जो भर्ती आई थी वो अपने पास 2019 के अंदर आई थी और उसका जो एग्जाम हुआ था अक्टूबर 2021 के अलग अलग पारियों के अंदर हुआ था अपने पास में। अब उस अलग अलग पारियों के अंदर जो एग्जाम हुआ था अपने पास में, तो उसके लिए बात करते हैं कि किस प्रकार का परीक्षा पैटर्न रखा गया था। आपके सामने 150 क्वेश्चन थे। ये जो है ये परसेंटेज अप्रोच, ये जो बता रहा है वेटेज बता रहा है, ये बता रहा है कि पेपर के अंदर उस सब्जेक्ट का कितना बड़ा परसेंटेज रोल है। तो आप देखिएगा सबसे बड़ा परसेंटेज रोल कौन सा रख रहा है यहाँ पर, इस 25% से भी बड़ा कौन रख रहा है, 30%। आपके पेपर का 30% हिस्सा कवर करेगा। कौन करेगा? ये अपने सब्जेक्ट करेंगे। पटवारी एग्जाम और गणित कमजोर तो बताओ समस्या होगी कि नहीं होगी। और पटवारी एग्जाम के अंदर अब तो रीजनिंग भी बड़ा रोल रखता है कि पहले राजस्थान गवर्नमेंट की अगर बात करें कांस्टेबल जैसे एग्जाम में बड़ा रीजनिंग रोल रखता था, अब पटवारी के अंदर भी अच्छा रोल रखता है। तो मैथ और रीजनिंग के जो टॉपिक है उनको सिलेबस को अकॉर्डिंग देखें तो 30% कवर करेगा, यानी 150 प्रश्नों में से 45 प्रश्न तो आपके गणित और रीजनिंग के आएंगे। प्रत्येक प्रश्न 2 नंबर का है तो 90 नंबरों का काम तो केवल आप यहां से करके जाएंगे। और इसलिए बड़े सब्जेक्ट बड़े क्वांटिटी के साथ में है तो लापरवाही बिल्कुल करने के चांसेस नहीं है। आपको तैयारी शुरू करनी होगी और अभी से एक अच्छे से तरीके से करना होगा। बाकी की अगर हम बात करें 25% भाग यानी 38 क्वेश्चन लेके आएगा। कौन आएगा? जनरल साइंस इसके अंदर आ गया, history, polity, geography of India, general knowledge, current affairs, ये सारा पोर्शन मिलाकर आपके पास में 38 क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर किसी भाग के कितने प्रश्नों की क्वांटिटी है वो सब्जेक्ट अध्यापक ज्यादा अच्छे से आपको बताएंगे। और आपका जो नंबरों का गेम है वो 76 नंबरों का काम, यानी आप यहाँ पर तो केवल दो सब्जेक्ट पढ़ रहे थे, मैथ और रीजनिंग, जिसके जिसके काफी टॉपिक तो आपके तैयार हैं, बहुत अच्छे से आते हैं आपको, थोड़ा सा उनको रिन्यू करना है, थोड़ा सा फर्निश करना है अपने को और आगे कर जाएंगे आप उनको। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो 45 45 क्वेश्चन, और यहाँ पर हम इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ के भी अधिकतम 38 क्वेश्चन ही कर पा रहे हैं। उसके साथ में ज्योग्राफी, राजस्थान ज्योग्राफी की बात हो रही है, हिस्ट्री, कल्चर और पॉलिटी राजस्थान की, तो ये अपने पास में कितना 30 क्वेश्चन लेके आएंगे, 20% सिलेबस का आपका हिस्सा कवर करेगा और आपके पास में टोटल जो नंबर है वो 60 नंबरों का काम होगा, क्योंकि प्रत्येक प्रश्न 2 नंबर का।
जनरल इंग्लिश और हिंदी की अगर हम बात करें तो यहाँ से अपने पास में रहे थे वो 22 क्वेश्चन में रहे थे और आपका जो अंक बाहर है वो कितने नंबरों का, 44, लगभग 15% हिस्सा कवर करता है। बेसिक कंप्यूटर अपने पास में 15 क्वेश्चन अपने पास में 10% लेके चलते हैं तो आपके 30 क्वेश्चन आपके पास में, सॉरी 30 नंबर जो है वो आपके पास में यहाँ पर। तो सबसे बड़ा रोल गणित का। अब आप बोलेंगे सर जी ये तो 2019 की भर्ती है, अभी 2024 आ रहा है, तो फिर इसको पढ़ेंगे ना पढ़ें? तो बिल्कुल बोलना चाहूँगा कि पटवारी अब तक 2019 से पहले जो 2017-18 के अंदर एग्जाम हुआ था उसमें प्री मेंस के अकॉर्डिंग, या सॉरी उससे पहले प्री मेंस के अकॉर्डिंग आपने 2 से 3 बार लगातार पिछली भर्तियों के अंदर हर बार अपने सिलेबस पैटर्न में बदलाव करता आ रहा है पटवारी। लेकिन CET के बाद में अपने पास में पटवारी एग्जाम के अब अपने पास में सिलेबस में बदलाव होने के चांसेस बहुत कम चांसेस हैं, किसी प्रकार का बदलाव नहीं कर सकता, क्योंकि पटवारी हर बार अपने अगर एग्जाम सिलेबस में बदलाव करेगा तो ये कहीं ना कहीं एक तरीके से सही भी नहीं रहेगा पटवारी के एग्जाम की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए। बहुत ही कम चांस है कि पटवारी के इस प्रकार के सिलेबस में अब की बार फिर से नया बदलाव हो। ये लास्ट बदलाव तो हुआ था, इसके बाद में नया बदलाव होने के चांसेस कम है, लेकिन फिर भी मैं मान लेता हूं कि शायद सिलेबस में बदलाव कुछ किया गया। लेकिन ये तो आपको भी समझ रखनी होगी कि एक पटवारी और बिना गणित के तो ये तो कैसे संभव हो पाएगा। तो किसी भी प्रकार का बदलाव हो जाए, गणित और रीजनिंग तो पटवारी में हमेशा एक बड़े सब्जेक्ट के रूप में रोल रखेगा, रखता आ रहा है और आगे इसी प्रकार से चलता रहेगा। और इसमें बड़ा रोल रखना, लेकिन अच्छी बात हमारे लिए क्या है कि गणित के बहुत बड़े जो चैप्टर थे, जैसे त्रिकोणमिति चैप्टर था या कोई और चैप्टर था, उनको यहाँ से निकाल दिया गया है। ये अच्छी बात है पटवारी विद्यार्थियों के लिए। अब हो इतना ही हो सकता है कि ऐसे बड़े सिलेबस को, सिलेबस टॉपिक को इस सिलेबस में वापस ऐड कर दे, बाकी ज्यादा कुछ बदलाव नहीं होने वाला। गणित का और रीजनिंग का पोर्शन बड़ा रहेगा, ये बड़ा था और अब आपके लिए भी बड़ा रहेगा। ये तो था अपने पास में गणित। क्या कुछ इस प्रकार से इसमें टॉपिक को अपने को रहेगा, या सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसको कंपेयर कर लेते हैं वीडियो के साथ में। <clears throat> देखो वीडियो पहले हुआ था प्री और मेंस के साथ में हुआ था अपने पास में। लास्ट जो एग्जाम हुआ था 2021 जुलाई 2022 में हो गया था, क्योंकि सीईटी से जस्ट पहले ये हो चुका था अपने पास में। <clears throat> तो प्री और मेन के अकॉर्डिंग था, सीईटी के अंदर था नहीं। तो प्री और मेन के अंदर दो पार्ट से किया गया। लेकिन अब अगर ये इस, ये, ये एग्जाम जो अपना सीईटी बेस के साथ में होने वाला है, तो सीईटी ही आपका प्री एग्जाम हो चुका है ऑलरेडी। अब इस सीईटी के बाद में दो एग्जाम तो लेना संभव है नहीं, तो यहाँ पर ये पूरा पूरे चांस है कि वीडियो के अंदर अगर हो सकता है तो आपके सिलेबस को एक नए तरीके से आपके सामने रखने का प्रयास किया जाए, क्योंकि पहले दो एग्जाम, दो एग्जाम से जब एक एग्जाम किया जाता है तो सिलेबस में कुछ ना कुछ बदलाव किया जाता है। ये एग्जाम्पल आपके सामने पटवारी का भी है अपने पास में, है ना। तो यहाँ कुछ बदलाव हो भी सकता है क्वेश्चनों की क्वांटिटी को लेके, या किसी सब्जेक्ट को जोड़ने में या घटाने में, या उनके टॉपिक में किसी प्रकार का बदलाव करना संभव है। लेकिन फिर भी जो 2000 लास्ट का जो 22 हुआ था उसमें क्या कुछ रहा उसमें देख लेते हैं। गणित देखिएगा, फिर से देखिएगा, आप दो सब्जेक्ट पढ़ते हैं, हिंदी और अंग्रेजी, तब आप अधिकतम 50 अंकों का काम करते थे, यानी 50 अंक कवर किए थे दो सब्जेक्ट को लेके, एवरेज माने तो 25 नंबरों का काम हो गया, लेकिन क्योंकि यहाँ पर हिंदी के वेटेज ज्यादा रखा गया था। उसके बाद में देखिए बाकी सभी में फिर से बड़ा रोल रखने वाला पार्ट कौन सा है, गणित। प्री के अंदर, वीडियो प्री के अंदर मैथ और रीजनिंग दोनों थी, लेकिन जैसे मेंस एग्जाम में गए वहां पर रीजनिंग को हटा दिया गया, केवल और केवल मैथ। तो ऐसा संभव हो सकता है कि वीडियो के अब आगे आने वाले एग्जाम के अंदर मैथ के साथ रीजनिंग को भी ऐड कर दिया जाए, तो हो सकता है दोनों पार्ट रखे जाएं अपने पास में, लेकिन यहाँ पर भी पटवारी एग्जाम की तरह वीडियो में भी तो एक बड़ा रोल रखता है कौन, गणित का पोर्शन अपने पास। उसके बाद में सामान्य ज्ञान के 20 पर अंक अपने पास में, ये अंकों की बात हो रही है क्योंकि प्रश्न संख्या 160 और अंक अपने पास में कितने थे, 200। चलिए इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। अपने पास में भूगोल और प्राकृतिक संसाधन अपने पास में कितने हैं, 30। और उसके बाद में अपने पास राजस्थान के संदर्भ में कृषि आर्थिक संसाधन वो 30 अंकों का काम, इतिहास और संस्कृति 30 अंकों का, यानी पूरी तरीके से राजस्थान पर ही जीके पे आधारित है। पटवारी में फिर भी इंडिया लेवल का कुछ पोर्शन है, लेकिन यहाँ पर पूरा का पूरा राजस्थान अपने पास में सामान्य ज्ञान पोर्शन के अंदर हो सकता है कुछ पार्ट दे दिया जाए, लेकिन अभी मैं ये इतना ही कहूंगा, यहाँ से भी गणित का एक बड़ा रोल रखता है। अगर सिलेबस में बदलाव नहीं होता तो इसी प्रकार का सिलेबस दोबारा से अपने को देखने को मिलेगा, और इसी प्रकार से दोबारा सिलेबस अगर अपने को देखने को मिलता है तो हम क्या पढ़ेंगे उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन जहां तक मेरा अनुभव ये कहता है कि वीडियो के अंदर थोड़ा बहुत बदलाव होने के चांसेस हैं, लेकिन पटवारी के अंदर बहुत ही कम चांस है कि किसी प्रकार का सिलेबस में बदलाव किया जाए। फिर भी वो तो फाइनल बात तो रहेगी विज्ञप्ति आने के बाद में, लेकिन अभी रणनीति सही से बनाना जरूरी है अपने पास में। बदलाव हो भी जाता है तो गणित विषय के अंदर तो कुछ ज्यादा कुछ चेंज होगा नहीं। यहाँ से गिनती का पोर्शन आप छोड़ रहे हैं वो हो सकता है वो ऐड हो जाए, और नहीं हुआ तो आप ऑलरेडी पढ़ ही रहे होते। और पढ़ना पढ़ा हुआ टॉपिक अगर फाइनल सिलेबस से आता है जब उसमें से नहीं होता तो नुकसान का है, हमारा पढ़ा हुआ काम कहीं ना कहीं तो काम आएगा ही आएगा। अब देखिए यहाँ पर दोनों को मैंने मैथ टॉपिक शामिल किए हैं, वीडियो के भी और पटवारी के। रेड मार्क ये कह रहा है कि ये टॉपिक ऐसे हैं जो दोनों में कॉमन है, या यूं कहिए कि रेड मार्क वाला पटवारी का सिलेबस है और जो पूरा का पूरा टॉपिक दिखाई दे रहे हैं वो तो वीडियो का है ही है। कॉमन पोर्शन यहाँ पर है। पटवारी और वीडियो में कॉमन टॉपिक कौन कौन से हैं? प्रतिशत टॉपिक, अनुपात समानुपात, औसत, लाभ हानि, बट्टा, एक एक नियम, सरल ब्याज, चक्रवर्ती ब्याज और क्षेत्रफल और परिमाप और क्षेत्रफल और आयतन। ये टॉपिक ऐसे हैं जो आपको दोनों ही एग्जाम के लिए तैयार करने होंगे, शानदार तरीके से तैयार करने होंगे। जब टॉपिक कम, प्रश्नों की क्वांटिटी ज़्यादा, तो प्रत्येक टॉपिक को गहराई में लेने जाने का भी प्रयास किया जाता है। गहरा टॉपिक हो सकता है, इसलिए ध्यान से और अच्छे तरीके से कर सकते हैं, डिफिकल्टी बढ़ाई जा सकती है। और ऑलरेडी जिस जैसा मैंने कहा कि 2022 का जिनका क्वालिफाई सीईटी था तो वो तो इन टॉपिक को शानदार तरीके से तैयार कर चुके हैं, भले आपने जूनियर अकाउंटेंट में कर लिए होंगे या आपने सूचना सहायक में या संगणक के या अधीक्षक के एग्जाम में या महिला सुपरवाइजर या आपने एलडीसी में इन टॉपिक को तैयार कर लिए होंगे। बाकी जो बचे टॉपिक जैसे दशमलव और भिन्न की बात करें अपने पास में, किस्तों में भुगतान एकमात्र जो अपना सिलेबस होता है जिस वीडियो के अंदर ही किस्तों में भुगतान टॉपिक रखा जाता है, बाकी किसी में नहीं है अपने पास में। साझा पार्टनरशिप, समय दूरी चाल, समय और कार्य, एलजेब्रा का पोर्शन भी आपको तैयार करना है बिल्कुल उसी प्रकार से जैसा आपने एलडीसी में तैयार किया है। लेकिन एलडीसी से अलग क्या है, यहाँ पर बहुपदों के महत्तम समापवर्त्य और लघुत्तम समापवर्त्य को भी जोड़ दिया गया है। तो ये इस प्रकार के गणित के टॉपिक बने रहेंगे जिनको अपने वीडियो और पटवारी दोनों के साथ अगर हम देख के चलते हैं। लेकिन अगर आप इस कॉमन बेस में आते तो हम ये सारे टॉपिक पढ़ेंगे, फिर उससे फर्क नहीं पड़ता कि पहले आपका पटवारी हो रहा है कि पहले आपका वीडियो एग्जाम हो रहा है अपने पास में। और सीईटी हो रहा है तो कोई टेंशन है ही नहीं, सीईटी वाला तो पोर्शन अलग से कोर्स है, वो आपको मैं प्रोवाइड करवाऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। उसके बाद में रीजनिंग है, लगभग मैंने कुछ टॉपिक रखे हैं, लेकिन इसके बाद में देखो रीजनिंग दो प्रकार की, वर्बल और नॉन वर्बल दोनों रहती है अपने लिए। तो अगर वर्बल या नॉन वर्बल के कुछ और टॉपिक अगर सिलेबस में बदलाव होने के बाद में कुछ जुड़ता है या घटता है तो उन टॉपिक को हम ऐड कर देंगे। लेकिन फिर भी हम प्रयास करेंगे कि मैं आपके कोर्स के अंदर पूरी की पूरी रीजनिंग करवाऊं, इनसे हटके भी कुछ रीजनिंग के टॉपिक हैं वो भी मैं आपको करवाने के प्रयास करूंगा। रीजनिंग की पीवाईक्यू अपने 16 तारीख से ही शुरू कर देंगे अपने यूट्यूब पर, और इधर से 16 तारीख में अपने पेड कोर्स में रीजनिंग की प्रॉपर क्लासेस टाइम शेड्यूल के साथ शुरू कर देंगे अपने। 16 अगस्त का आपका नया बैच शुरू होगा जिसके अंदर मैथ और रीजनिंग की क्लासेस दोनों चलेगी, दोनों का समय आपको बता दिया जाएगा। मंडे टू फ्राइडे क्लासेस रहेगी, सैटरडे संडे आपका ऑफ रहेगा, ताकि दो दिन आपने किसी प्रकार का या तो टेस्ट रखा जाएगा या मुझे अगले वीक के लिए आपका मैटर तैयार करने का समय मिले। किस प्रकार से क्लासेस पढ़ेंगे, किस प्रकार से टॉपिक लेंगे, रीजनिंग के सारे टॉपिक करेंगे जैसा मैंने कह दिया। इनके अतिरिक्त भी कुछ और टॉपिक है जिनको अपने करेंगे। और आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में कि किस प्रकार से अपनी तैयारी करेंगे, क्या अपना फीचर्स रहेगा। लेकिन उससे पहले कहना चाहूंगा कि पटवारी और वीडियो के लिए कोर्स कौन सा ज्वाइन करना चाहिए उस पर जरूर बात कर लेते हैं। अब आपके पास में ऑप्शन आपके देखो, आपको चॉइस आपकी अपनी रहेगी, आपको ही बताना है। मेरी तरफ से तो सब चीज़ें ठीक है। अगर आपका टारगेट सिर्फ और सिर्फ वीडियो के लिए है तो आप वीडियो का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि रीजनिंग मेरी ज़बरदस्त है, मुझे सिर्फ मैथ करना है, तो आप सिर्फ मैथ में आइएगा। अगर आपको लगता है कि मैथ के साथ रीजनिंग है तो आपको रीजनिंग भी करना है। कोई भी कोर्स होगा वो अपने एग्जाम होने तक रहेगा। जिस कोर्स में आप हैं वो आपके एग्जाम होने तक, वो एग्जाम दो महीने में, चार महीने में, दो साल में जब भी हो रहेगा आपके एग्जाम होने तक। जैसे एग्जाम होगा वो कोर्स के वैलिडिटी है वो एक्सपायर हो जाएगी अपने पास में। अगर इसी प्रकार से आप पटवारी की बात करते हैं कि आपको सिर्फ पटवारी टारगेट दिख रहा है तो पटवारी मैथ में या सिर्फ पटवारी मैथ रीजनिंग, दोनों ऑप्शन अपने पास में। लेकिन मैं तो प्राथमिकता ये देना चाहूंगा कि आप दोनों ही सिमिलर सिलेबस के साथ में, दोनों ही बड़ी भर्तियां हैं, दोनों ही बड़े एग्जाम हैं, तो दोनों में से एक क्यों, दोनों चॉइस रखना चाहिए आपको। और दोनों एग्जाम का साथ में चलते हैं तो फिर ये अपने लिए बेहतर रहेगा। इसमें वीडियो और पटवारी दोनों हो जाएंगे, दोनों का ही मैथ और रीजनिंग कंप्लीट हो जाएगा, दोनों की टेस्ट सीरीज चलेगी, प्रॉपर चलते चलेंगे। जो एग्जाम पहले होगा उसको हम पहले पूरे तरीके से पूरा फोकस करना शुरू कर देंगे, उसको पहले करके फिर दूसरे भाग को जो आगे होने वाला एग्जाम होगा उसको अपने कवर करना शुरू कर देंगे। पहले पटवारी होगा तो पहले पटवारी का पोर्शन पे जोर लगाएंगे पूरा अच्छा तरीके से। अगर पहले वीडियो हुआ तो पहले वीडियो पे काम शुरू करेंगे। अब वो रहेगा कि कोर्स तो अपने पास में, लेकिन कोर्स में जुड़ने के बाद में क्या कोर्स के फीचर्स रहेंगे, हालांकि जो पहले से पेड कोर्स विद्यार्थी उनको तो जानकारी है, नए विद्यार्थियों के लिए बताना जरूरी है अपने पास में। देखिए सबसे पहले हम जो आपका जो कोर्स रहेगा, जो पूरा का पूरा कोर्स है वो लाइव कोर्स है आपके पास में, यानी 16 अगस्त से आपकी क्लासेस लाइव शुरू होगी।
सोलह अगस्त से जो लाइव क्लासेस शुरू होगी वो लाइव होने के बाद में आपके पास लाइव अगर आप अटेम्प्ट कर पाते हैं तो ठीक है, अटेंड नहीं कर पाते तो वो क्लास है वो आपके पास रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपके पास उपलब्ध हो जाएगी। लाइव से वो क्लास किस में आ जाएगी, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आ जाएगी। रिकॉर्डेड क्लासेस को आप अच्छे से तैयार करेंगे, आपको अपना शेड्यूल अपने तरीके से पढ़ना शुरू करेंगे और ये क्लासेस तब तक रहेगी जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता। अब ये ऊपर उसके बाद में सेकंड नंबर आता है कि क्लास वाइज बोर्ड पीडीएफ और उसके बाद में आता है class wise practice sheet PDF. क्या मतलब है इनका और इनको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। देखिए जो भी आपकी क्लास लाइव होगी वो लाइव होने के बाद में आपके पास में रिकॉर्ड फॉर्मेट में आ जाएगी। रिकॉर्ड फॉर्मेट में वो कुछ ऐसा शो करेगी। आप अपने एप्लीकेशन को लैपटॉप में, टेबलेट में, मोबाइल में किसी भी में भी चला सकते हैं। केवल सिंगल डिवाइस यूजर है, आप डिवाइस को बार बार चेंज नहीं कर सकते, इस बात का ध्यान रखना है। अगर आप लैपटॉप में देखेंगे तो आपको क्लास इस प्रकार से दिखाई देगी। इसके अंदर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला वॉच ऑप्शन, यानी आप प्ले करेंगे तो वीडियो क्लास शुरू हो जाएगी। पीडीएफ दो लगी होगी। अब दो पीडीएफ क्यों है, क्या है, इसका कारण बता देते हैं। दो पीडीएफ का मतलब यह है कि पहली पीडीएफ तो वो होगी जो बोर्ड पैनल की पीडीएफ होगी। अगर आपको क्लास देखने के बाद में किसी प्रकार का नोट्स बनाने के लिए सिर्फ पीडीएफ देखना है तो आप उस पीडीएफ को देख सकते हैं जो बोर्ड पर मैंने वर्क करवाया, जिन जिन प्रश्नों को एक्सप्लेन किया, जो जो मैंने थ्योरेटिकल पोर्शन लिखा आपके सामने। उसके बाद में क्या रहेगी, जो जिस दिन हमने जो पढ़ा है उसी का यूं मान लीजिए आपका होमवर्क है, ये आपके नीचे ये आपका होमवर्क दिया जाएगा, यानी आपको उससे संबंधित आपकी प्रैक्टिस एक्सरसाइज आपको वही मिलेगी। जो क्लास देखी उसकी एक्सरसाइज वहीं पे है, प्रत्येक एक्सरसाइज को निकालेंगे, प्रत्येक प्रश्नों को करेंगे, डाउट रहेंगे तो अपने डाउट डिस्कशन क्लास रखेंगे अलग से, उस क्लास में आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं कि अगर आपका कोई क्वेश्चन नहीं हुआ या उसी दिन ही खत्म करना है तो अपना डाउट डिस्कशन ग्रुप बना हुआ है, व्हाट्सएप पे भी है, चैनल टेलीग्राम पर भी है, आप उनके माध्यम से अपने डाउट मेरे से क्लियर करवा सकते हैं। उसके बाद में जो भी पीडीएफ होगी, आप जो भी पीडीएफ पीडीएफ नंबर फर्स्ट या सेकंड दोनों में से जो भी पीडीएफ ओपन करोगे वो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब अगर आपको लगता है कि सर पीडीएफ मोबाइल के माध्यम से नहीं पढ़ सकता तो आप उस पीडीएफ को अपने मोबाइल के अंदर फाइल मैनेजर में लेके जा सकते हैं, जिससे आप उसको प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। जैसे ही पीडीएफ ओपन करेंगे आपके पास यहाँ तीन लाइनों डॉट के साथ में एक ऑप्शन बन के आता है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे ये आपके पास ऑप्शन निकल के आ जाएंगे। अगर आप इसको डाउनलोड करते हैं तो वो तो एप्लीकेशन में डाउनलोड हो जाएगा, प्रिंट आउट नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन यदि आप इसका एक्सपोर्ट ऑप्शन यूज कर दिया तो फिर क्या होगा कि वो जो फाइल है वो सीधे सीधे आपके मोबाइल गैलरी यानी आपके मोबाइल के फाइल मैनेजर में चली जाएगी और वहां से उस पीडीएफ का आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, खासतौर से एक्सरसाइज की, क्योंकि बोर्ड पैनल की तो पीडीएफ का प्रिंट आउट की आवश्यकता नहीं है। ज़्यादातर तो क्वेश्चन होंगे एक पेज में एक ही होगा या कोई थ्योरेटिकल पोर्शन होगा, उसको आप अपने संक्षिप्त छोटे नोट्स के रूप में तैयार करना शुरू करें। उसके बाद में अपने पास में previous year topic wise classes. पहले जो स्टूडेंट जो जुड़े हुए थे वो काफ़ी बार पूछते रहे कि सर फर्क क्या है, फर्क क्या है। इस बार बड़ा साफ सुथरा फर्क दिखाई देगा प्रीवियस ईयर क्लासेस के अंदर यूट्यूब पर और पेड कोर्स में क्या फर्क रहेगा उसको बता देता हूँ। देखो यूट्यूब पर तो रहेगा ये प्रीवियस ईयर क्लासेस, अभी ये भी अपने सोलह तारीख से नए टॉपिक से वापस से शुरू कर देंगे अकॉर्डिंग टू आपके सिलेबस के शुरुआत कर देंगे, तो इनको क्रम से अपना करना शुरू करेंगे। पीवाईक्यू 2011 से लेकर 2024 तक के क्वेश्चन, कोशिश करेंगे कि यूपीएससी के प्रश्नों को भी साथ साथ करना शुरू करें अपने।
तो ये जब क्वेश्चन होंगे अपने पास में, तो यूट्यूब पर तो केवल और केवल क्वेश्चन आप वीडियो लेक्चर है आपके पास में, लेकिन जब आप इसे पेड कोर्स में भी देखेंगे, ये क्लासेस आपके पेड कोर्स में भी जाएगी। टॉपिक पूरा होते ही उसमें क्या होगा, पेड कोर्स में होने के बाद में कि उस टॉपिक के पीवाईक्यू की जो प्रश्नों की सीट है बिना हल किए हुए पीडीएफ नंबर टू होगा, और जो हमने बोर्ड पर हल किया है वो पीडीएफ नंबर वन होगा। मतलब पीवाईक्यू की क्लासेस भी आप व्यवस्थित तरीके से आपके एप्लीकेशन के अंदर आपको मिलती चलेगी, ताकि, और सबसे बड़ी बात है टॉपिक वाइज क्लासेस होगी। यूट्यूब पर क्लासेस को ढूंढना पड़ता है, पेड कोर्स में ढूंढना नहीं पड़ेगा, टॉपिक वाइज आपको क्लासेस मिलेगी। आप किसी एक टॉपिक को पूरा कर रहे हैं, करने के बाद में आपको लगता है कि मुझे प्रैक्टिस करना है, तो उसकी पीडीएफ निकालिए और प्रिंट आउट, आप पीडीएफ प्रिंट आउट निकालेंगे और आप अपना प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे। उसके बाद में जैसे अभी जैसे मैंने कहा कि बार बार जैसे लगातार क्लासेस चली हैं तो ज़्यादातर समझ में आ गया विद्यार्थियों को क्रैश कोर्स क्या है हमारा। तो जैसे ही अपना एग्जाम नज़दीक पहुंचेगा, एग्जाम के पंद्रह दिन या एक महीने पहले अपने उस कोर्स को कंप्लीट तो बहुत पहले कर ही चुके होंगे, ये तो निश्चिंत रहिए कि अपना कोर्स आज तक कभी कंप्लीट नहीं हुआ, ये बात आप कभी नहीं कह सकते, ना आपका कोई साथी कहेगा आपको, क्योंकि हमेशा हमने कोर्स को एक नहीं दो से तीन से चार बार तक अपने ने किया, एक बार तो बहुत दूर की बात है, हमने बार बार उस सिलेबस को कर चुके होते हैं आपके विज्ञप्ति से लेकर आपके एग्जाम तक के बीच में। और अभी तो विज्ञप्ति भी नहीं है, हम तो शुरुआत अभी से कर रहे हैं और ये क्लासेस आपके एग्जाम तक लगातार चलेगी। तो उसके बाद में एग्जाम से जस्ट पहले अपने क्या करेंगे, क्रैश कोर्स की क्लासेस शुरू करेंगे, यानी हम रिवीजन के तौर पर एक दिन एक टॉपिक निकालने का क्रम करेंगे और बहुत शानदार तरीके से उसको कवर करेंगे। उसके बाद में आपके टेस्ट सीरीज, आपका जैसे पहला टॉपिक पूरा होगा आपकी टेस्ट सीरीज अनाउंस कर दी जाएगी और उस टेस्ट सीरीज के अंदर अपने आपका शेड्यूल जो है वो मैं जल्दी जारी कर दूंगा। उसके अंदर पहले हम सीटी का टेस्ट शेड्यूल जारी करेंगे ताकि हम सीटी को भी क्वालिफाई कर जाएं। सीटी के जो टॉपिक है वो आपने रीजनिंग और मैथ के वो तो है ही है अपने पास। टेस्ट सीरीज अब की बार सिर्फ मैथ के नहीं, मैथ और रीजनिंग दोनों की चलेगी। तो वो टेस्ट सीरीज का शेड्यूल मैं दो चार दिन में आपको अनाउंस कर दूंगा, बता दूंगा। टेलीग्राम चैनल के माध्यम से भी आपको उपलब्ध करवा दूंगा और क्लास के माध्यम से भी अपने बातचीत करेंगे जब पीवाईक्यू क्लासेस शुरू हो जाएगी अपने पास में। तो ये अपने पास फीचर रहेंगे कोर्स के, कहीं कोई समस्या नहीं आती। फिर भी अगर किसी प्रकार का टेक्निकल या क्लास को लेकर आपको समस्या रहती है, मेरा व्यक्तिगत नंबर आपके पास में रहता है। आप एनी टाइम अपने, मान लीजिए कोई क्लास मिस होगी, कोई पीडीएफ मिस हो गई और या पीडीएफ को दोबारा आपको देखना है, तो जो भी आपके ऑप्शन होते हैं, जो भी आपके दिक्कत आती रहती है क्लासेस के दौरान, तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हो। तुरंत समाधान हुआ है। किसी भी प्रकार का टेक्निकल जो प्रॉब्लम आई है, अब तक किसी भी विद्यार्थियों की प्रॉब्लम को डिले नहीं किया जाता। ऐसा नहीं कि आज अगर कोई प्रॉब्लम आई तो वो चार दिन तक लगातार चली रही है, ऐसा नहीं होता। भले वो टेक्निकल हो, भले वो क्लासेस के माध्यम से हो या पीडीएफ के माध्यम से हो। टेस्ट सीरीज तो शुरू करेंगे तब टेस्ट सीरीज की भी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे अपने। उसके बाद में आता है फीस की बात, क्या फीस है, कितना फीस है, वो तो आप एप्लीकेशन में।
खुद चेक करेंगे, एप्लीकेशन डाउनलोड करें और उसमें अपने देखिएगा कोर्स कितने का किस प्रकार से। लेकिन विद्यार्थियों को छूट देना बहुत ज़रूरी है और क्योंकि मैं बार बार मैं नहीं चाहता कि किसी एक ही विद्यार्थी को मेरे एप्लीकेशन में बार बार से कोर्स परचेज करने का बहुत बड़ा पैसा बार बार लगाना पड़े। वैसे भी अपनी फीस बहुत बड़ी है नहीं, एक सामान्य सी फीस है जिसको आप अफोर्ड कर सकते हैं। फिर भी मैंने पुराने विद्यार्थियों के लिए कुछ और यहाँ पर छूट रखी है। खासतौर से सबसे पहले मैं सीटी विद्यार्थियों के लिए बोलना चाहूँगा। जो भी सीटी विद्यार्थी हैं, है ना, अगर वो ये चाहते हैं कि अब सीईटी का तो सर मैथ और जब आप हमें फ्री देखो, क्योंकि आपके पास में इस कोर्स के अंदर आपका सीईटी का प्लस टू और ग्रेजुएशन दोनों के जो क्रैश कोर्स क्लासेस है रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको उपलब्ध करवाई जाएगी और आप उनको अपनी सुविधा से देख सकते हैं। ये प्लस टू का अधिकतम जो क्लास है वो साठ घंटे की क्लास है, पूरे गणित खत्म हो चुकी है। और यहाँ ग्रेजुएशन की बात करें तो तीस से पैंतीस घंटे की क्लासेस है। और टेस्ट सीरीज जो सीईटी की शुरू करेंगे वो भी आपको पटवारी और वीडियो के साथ में आपके कोर्स में ही आपको उपलब्ध होगी बिना किसी चार्ज के एक्स्ट्रा। अब सीईटी विद्यार्थी है तो जो ग्रेजुएशन और प्लस टू जो कॉम्बो कोर्स ले रखा है उनको 60 परसेंट डिस्काउंट दे दिया जाएगा और आपको केवल 40 प्रतिशत पेमेंट करना है नए कोर्स की, क्योंकि कोर्स भी आगे नया चल रहा है। और दूसरी बात, मुझे भी तो पर डे नई एनर्जी लगानी पड़ेगी ना, मैं तो नया पढ़ाऊंगा, नए रूप में आपके सामने आऊंगा प्रतिदिन लाइव के रूप में। इसी प्रकार से सी टी ट्वेल्थ की बात करते हैं, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट रहेगा, आपका कोर्स फिफ्टी परसेंट रहेगा, आपका जो चार्ज रहेगा वो फिफ्टी परसेंट बना रहेगा, ठीक है। आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट होगा और फिफ्टी परसेंट आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अब उसके बाद में आ जाते हैं सीटी ग्रेजुएशन वाले विद्यार्थी, तो उनका क्योंकि कोर्स प्राइस पहले से ही कम था तो वो चालीस प्रतिशत उनको डिस्काउंट मिलेगा। अगर इस कोर्स में अगर आप मूव होकर इस पटवारी और एलडीसी में आना चाहते हैं तो संभव है। उसके लिए आपको क्योंकि फीस का दोनों का फर्क है, वो फर्क का जितना भी है वो मैंने उस परसेंटेज में डाल दिया है। आप अपने उस कोर्स प्राइस का सिक्सटी परसेंट पेमेंट करेंगे तो आप इस कोर्स में मूव हो सकते हैं। एलडीसी विद्यार्थी जो अभी अपना पेपर कंप्लीट कर चुके हैं, अब आगे उनका मैथ और रीजनिंग दोनों को करने का टारगेट है। देखो एक सब्जेक्ट भी तो ऐड हुआ है, अब तक आपके पास सिर्फ मैथ क्लासेस थी, अब रीजनिंग क्लासेस हैं। और दूसरी बात, मैं भी तो प्रतिदिन लाइव आपके सामने आके पढ़ाना शुरू करूंगा, मैं भी तो एक बार नई एनर्जी लगाना शुरू करूंगा आपके लिए और सब चीज़ें फिर से व्यवस्थित नए प्रकार से आपके लिए करूंगा मैं। एलडीसी विद्यार्थी पेपर शानदार हुआ है तब भी मैं जरूर बोलना चाहूँगा, आपका पेपर शानदार हुआ है, आप कट ऑफ से कहीं आगे बढ़ रहे हैं, अनुमानित स्कोर से आप ज़्यादा स्कोर कर रहे हैं, आप निश्चित रूप में चयनित होते जा रहे हैं। फिर भी मैं कहना चाहूँगा कि आगे की तैयारी को छोड़िए मत जब तक अपने हाथ में ज्वाइनिंग लेटर ना आ जाए, जब तक हम किसी जगह ज्वाइन ना कर दें तब तक आप अपनी तैयारी को मत छोड़ें। बहुत अच्छा फ्लो बना हुआ है, बहुत शानदार तरीके से आपके सब्जेक्ट तैयार हैं, बस आप अब इसको थोड़ा सा रिन्यू करना शुरू कर दीजिए। आप अगर अपने, वैसे तो आपके कोर्स की वैलिडिटी जो है वो इकतीस अक्टूबर तक है आपके पास में, ताकि आप सीईटी का एग्जाम दे सकें। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि अपने इस कोर्स को यहाँ से मूव करके अपने कोर्स में आना है तो उस कोर्स के लिए आपने एलडीसी और पटवारी में आना है, तो आपका जो कोर्स प्राइस होगा उसका फोर्टी परसेंट डिस्काउंट कर मिलेगा और आपको सिक्सटी परसेंट पेमेंट करना है।
वीडियो की और जो पटवारी का मैथ और रीजनिंग का जो कोर्स है लाइव नया बैच, उसमें आप जुड़ सकते हैं। जूनियर अकाउंटेंट के विद्यार्थी बहुत लंबे समय से हो सकता है कि तैयारी में अपने सेल्फ स्टडी के माध्यम से जुड़े होंगे या जैसे भी उनको टारगेट आगे दिखाई नहीं दे रहा होगा, क्योंकि प्लस टू की भर्तियां सामने थी तो आप कहीं ना कहीं एक तरीके से लग रहा था कि कोई एग्जाम नहीं है अभी। तो अब अगर आगे आपको एग्जाम दिखाई दे रहा है और अगर आप लग, को लगता है कि पटवारी और इस दोनों कोर्स में हमें तैयारी अब शुरू करनी है नए तरीके से, तो आप क्योंकि पहले मेरे से जुड़े हुए थे, आपने एक अच्छी जो भी पेमेंट दी थी वो सारी पेमेंट आपका डिस्काउंट रूप में दे दिया गया, मैंने थर्टी परसेंट डिस्काउंट कर दिया, आपको सत्तर प्रतिशत पेमेंट करके आप मेरे इस कोर्स के अंदर जुड़ सकते हैं। तो ये इस प्रकार से आपका कोर्स का जो प्राइस है वो आपके लिए माइनस होता चलेगा। प्रत्येक जो जो पुराने विद्यार्थी है सभी को डिस्काउंट दिया गया। इनके अतिरिक्त अगर किसी कोर्स में कोई विद्यार्थी है और इस कोर्स में आना चाहता है तो वो व्यक्तिगत नंबर पर मेरे से बात जरूर करें। अब आ जाता है कि अपने टाइम शेड्यूल और किस प्रकार से सब चीज़ें रहेंगी, तो वो मैं बता दूंगा आपको, जल्दी अपडेट दे दूंगा। उसके लिए आप जरूर एक काम करें कि आपने Aimers Academy के टेलीग्राम चैनल दो है, एक तो अपना है डाउट डिस्कशन वाला ग्रुप जिसके अंदर आप एनी टाइम 24 आवर्स आपका चैट ओपन रहता है और उस चैट ओपन रहता है तो आप अपने डाउट प्रश्नों को यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट है कि क्वेश्चन के माध्यम से या कोर्स के माध्यम से, तो वो डिस्कस कर सकते हैं आप। और दूसरा यहाँ पर ये अपना मेन चैनल है जिसको ज्वाइन कर सकते हैं, जो मेरी तरफ से आपको तुरंत दिए जाने वाले क्लास या किसी प्रकार का नोटिफिकेशन आपको उपलब्ध होता रहता है। प्ले स्टोर पर जाएंगे, Aimers Academy सर्च करेंगे तो आपको इस लोगो के साथ अपनी एप्लीकेशन मिलेगी। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और अपना संबंधित कोर्स आज ही ज्वाइन करें, क्योंकि पटवारी और वीडियो के अंदर, पटवारी और वीडियो के अंदर एक बार मैथमेटिक्स कंप्लीट रिकॉर्डेड आपके पास उपलब्ध है। रिकॉर्डेड फॉर्मेट में एक बार आपके पास पूर्ण रूप में उपलब्ध है, वो तो है ही है, प्लस हम 16 तारीख से लाइव नया शुरू कर रहे हैं। तो जब तक हमारी क्लासेस शुरू हो तब तक आप इन क्लासेस को निकालिए, आपका कोई टॉपिक परेशान करने वाला तो उनको पढ़िए, हम उसको अपग्रेड करेंगे दोबारा से लाइव क्लासेस के माध्यम से। तो रिकॉर्डेड कोर्सेज आज के दिन में ही उपलब्ध है, आज ही अपना कोर्स खरीदें और उसको ज्वाइन करें अपने पास में। तो ये इस प्रकार से अपना रहेगा। फिर भी अगर किसी विद्यार्थी को कोई किसी प्रकार की शंका रह जाती है, कोई डाउट रह जाता है और अगर वो कुछ जानकारी और लेना चाहते हैं तो आप मेरे व्यक्तिगत नंबर छियानवे व्यक्तिगत नंबर पे आप बात कर सकते हैं, छियानवे चार सौ इक्यानवे पचपन पाँच सौ पिचहत्तर। आप इस कोर्स पे आप मेरे व्यक्ति सॉरी इस व्यक्तिगत नंबर पे प्रयास तो ये करें कि व्हाट्सएप के माध्यम से आप मेरे से जुड़ें। अगर व्हाट्सएप के माध्यम से आप नहीं करना चाहते हैं और आपको कॉलिंग किसी प्रकार के इमरजेंसी से या कॉल के माध्यम से जानकारी लेना है तो आप कॉल कर सकते हैं, लेकिन प्राथमिकता रखें कि व्हाट्सएप के माध्यम से, ताकि मैं आपको सूचना सही दे पाऊँगा और उपलब्ध हो जाएगा, चैट के माध्यम से रिप्लाई आपको मिल जाएगा, क्योंकि क्लासेस के समय कॉल उठाना पॉसिबल नहीं हो पाता।
तो ये इस प्रकार से अपनी क्लासेस रहेगी। बहुत अच्छे तरीके से और शानदार तरीके से एक रणनीति बनाते हुए अपने आगे बढ़ेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप भी अपने इस जो दौड़ के अंदर है वो अभी से शामिल होंगे और अपने प्रतिद्वंदियों से आप अगर पहले शुरुआत करोगे तो नेचुरल सी बात है उनसे पहले ही रहेंगे आप हर काम में। टेस्ट सीरीज शुरू होगी तब भी आप आगे हैं, फाइनल एग्जाम में फाइनल स्कोर होगा वो भी तो आपका आगे रहेगा। बिना किसी देरी के अभी शुरुआत करें। जो भी आपका एग्जाम टारगेट अभी पीछे कवर हुआ है, जैसा भी आपको एग्जाम हुआ है वो आपका पास्ट बन चुका है। अब उस पास्ट को छोड़ते हुए आपको आगे बढ़ना है, आगे ध्यान देना है कि अब आपने को आगे क्या करना है। मेरी तरफ से पूरा प्रयास है, सोलह तारीख से मैथ और रीजनिंग के क्लासेस शुरू कर दूंगा। पीवाईक्यू के क्लासेस यूट्यूब पर करना शुरू कर देंगे अपने, और पेड कोर्स की क्लासेस तो अपना सोलह तारीख से टाइम शेड्यूल है वो टेलीग्राम चैनल पर मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा। आज इतना ही, मिलते हैं अपने सोलह तारीख के क्लास के साथ में। धन्यवाद।